नमस्कार तबैरलाई श्वागज़ नेपाल श्टुल को यूझ्टूब चानल मा अमरो चैनल मा तबैरले क्लास नरसरी देकी मास्टर शम्मा का सबय विशे का सबय विडियो हरू वी टावना सखुना हुँचा त्यो विडियो हरू हेरे रात आप एरले धरे बंदा धरे ग्यानली ना सखुना हुँचा देश्को लागी तपह ले यूटूब मा गएरा थावा छे फेस्बुक मा गए रा नेपाल अनलाइन स्कुल सर्च करने परने उन चाई आमरो वीडियो लाए लाइक सब्सक्राइब रा शेयर गर्दी नुना मा बिनाम्रान रोद गर्दाशू सदा इसे लाइ मा खेम्राज रकाल आमरो आज को यो क्लास मा स्वागत रायो चैप्टर मा जुन्दी माँ शोदी माया शाठ अंसरक्वेशन सरू्छन तेसकू स् genome ownership अ ममा आएको ऻ। onlar माले को सिमा पृर्च अन उल्ड कोशन नरूङ अबड़ा कुलेट गरे रहा कुशन दरू लिया गोशु शाचा दे जुनत पाइट लाइ नया नया कुशन दरू आउना सकने कुशन अबरू पनी मुएले या लिया रायकोशु आइदा ला तेशो भाइए शुर गरो मा आमरो आजगो यो अचे कुशन सर लाइ कसर एंसर गर कियो वन्दा खेरी तपहिले इनार मा पानी तान्नू भको ला तो इनार मा पानी तान्ना खेरी जब सम्मा त्यो जुन बाल्टी हुँँच त्यो इनार को पानी भित्र भाय को बेला मा पानी तान्ना सजीलो हुँच तर जब तो पानी को सर्फेस वन्दा बाहर आए बुख हाँ एसटो किन हुँचा बने रामलाई कोईशन सोदेगोचा पानी बित्र से तानना स्वाजीलू पानी बाईर जो बाल दी आई शके बची जिए तानना हम लाइ गारो हुँचा की न पर शोदेगोचा अई दक आ देशक एंसर लेकूं देश बूजी आमी बूच्छों It is easier to pull a bucket of water from the well due to the thrust of water. to the bucket. But the thrust of air is very less. Air is very less than that of water. Therefore, it becomes difficult to pull a bucket of water when it is out of water. So, what does this mean? The thrust of air is a thrust of water. The thrust of air is a thrust of water. The thrust of air is less than the thrust of air. The thrust of air is less than the thrust of air. The thrust of air is less than the thrust of air is less than the thrust of air. The thrust of air is less than the thrust of air is less than the thrust of air. The thrust of air is less than the thrust of air. The thrust of air is less than the thrust of air. पर फिफी आयद वाइट अपा टिपेंड गश्या प्रेशर बेशल जस्तों सुके ापनी घरे साउँए प्रेशर दिन जा पानी कंचा प्रेशर दिन जा अहींना पाणी को हाईट माँ डिपेंट हुँँचा शेप माँ से डिपेंट हुँदेई न ओ टे कुर आप आमिले यहां लेखने हो की बंदा घरी द्प्रेशर एक्षॉट एट बाय लिक्वेट इस डायरेक्ली प्रोपर्शनल डायरेक्ली प्रोपर्शनल to the height of liquid column only that is P is directly proportional to height so shape of a basal does not affect the liquid pressure right let's say the barely answer next question मैं जहू और को question किस होने the bucket is filled slower in the tap of a top story than tap on the down story give reason मानेगाचाप बहन को मतला बस्तो यवड़ा यो गहर भुवारे ये ना लए दूई तल्लाचा अब यो माथी को तल्ला भायो तल्ला भायो यो तल्ला को तल्ला बटम इस्टोरी भायो अब या टेंगी हो होंच अब माने लिऊं ये अरको बाथरों में ये वड़ा धार आछ ये बाल्टी राएगो छ ये अब पनी अरको धार आछ ये बाल्टी राएगो छ अब कुन बाल्टी चे छीटो बरेंच बन्दा मूनी को बाल्टी चे छीटो बरेंच माथी को बाल्टी बन्दा टप इस्टोरी को बाल्टी बन्दा बटम इस्टोरी को बाल्टी चे छीटो बरेंच अर्था तेसरी बनन सकेंच टोप इस्टोरिका बैलडी जे डिलो बारें जा तो एसको कारन जाइक हो योचे आमिलाई यहां सोधेगो जा तो हेरनोश यहां सम्मा को आइट बने को यच रईयो टोटाल आइट बने को यच वान लगांच तो कुन आइट देरे हुँँँँच याच्वान मनने आइड देरे हुँझा के उदे ना तो देरे आइड भाईशके बाची पानी को प्रेसर देरे हुझा के उदे ना पानी को प्रेसर देरे हुझा बाईबाची पानी स्पीड में हुझा के आउदे ना स्पीड में आए पाची छीटो बारी नचा के बारी दाइना तेई कुरा लेखने हुआ कुरा बुचनो वो ला ता लेखना साखना हुँँचा since the height of water column in the tap of top story is less than less than that of bottom story or the bottom down story so the speed of flow of water the speed of flow of water is less on top story माथी चाहिए यो पानी को flow के उचा ता कम होंचा velocity कम होंचा speed कम होंचा पानी को तेई बारा माथी धीलो बारेंचा hence a bucket a bucket is filled slower in the tap of top story than in down story इस्टोरी बनने को तो अल्ला मनना वजेगाई अब बार को कुशन माज़ाँ वाट अपेंस अफ एन एक इस केप्ट इन टू बिकर्स कॉंटेनिंग पूर वाटर एंड सैसुरेटेड शॉल्ट सोलुशन यह वाई वने को अब लगवाइ अउडाशी है अफ यवडा अंडला आई शे न दूटा बिकर्स को पीपर्स को गवाटर को विकर्स को वाटर अउन शुद्धा पानी और कोछी शॉल्ट सोलुशन नून गोलिये को पानी जारे अब यवड़ा अंडाल आए यो दूइटा छुटा छुटे बीकर A रा बीकर B में छुटा छुटा छुटे राखनी हो बने के हुँँचा वन्देर हमलाई स्वधी राखो चा तयरनुस के हुँँचा पियर वाड़ार मा के हुँँचा यो अंडा पूरे डूपचा तरा सल्ट वाड़ार मा के हुँँचा अलिकथी तोयरी इंचा कीना यस तो हुँँचा जेनरल कॉंसेप्ट के हो बने डेनसीटी के हुँँचा ता आए हुँचा यो Sall Solution को Density I उन जा, I 1 को बंदा ते भारा Density I बहिज सके पाची अंडा को Density कम बायो, तो त्यो अंडा ची तो रहिए धालेो, तरा Pure Water माद की मुँँचा? प्यूर्वादार को डेंसिटी अंडा को अंदा कम होंजा ते भारा ते अंडा को डेंसिटी आई बगो गारानले ते एक से किम जाद डूप छा तो एसला है अरको तरीकाले खास्मा बनने ओने की बनना सगीन जा बनना घेरी एर नुस डेंसिटी को गुरा ना अवर ने ओने जे अप्थरस्ट को गुरा गरनो परेवा है यह वेन एक इस केप्ट इन बिकर बगो गुरा टूप ग्वाडा यह वे बगड ऑा टूप थे उपना सक्षर वे अप्थर टूप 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 पारा यह वे एस लेस्ट फ़्स थाट टूबरंश्या गड़ weight of object the weight of egg इसलिए मन्दा खोजे गुराख की हो बने यो जुन अणडा यो अणडा को जुन weight उँजा यो अणडा को weight तला तीर लाग शाओ और अप्थ्रस्ट बने को जाले बने पाणिले माथी तीर दिन जाओ अब प्योर वाटर मा की हुँँजा यो अणडा को डूप शाओ किना स्ट्रस्ट सोुर्शन में कि अंडेक वेट वंदा खेल साु Lights न स्ट्रस्ट सो देरें स सॉल्ट सो अफ्थरस्ट स्ट्रस्टिफ्ट्ध गेटरिन वेट आप एंच लेके सेय फोलॉत न स्ट्पलोस्ट न स्ट्रस्ट वे न न rise अगे जिए शॉल्ट सोलुषन को कुराओ पिर वाटर मा चैके उंचा ओठ थ्रस्ट चै वेट मन्दा कौम उंचा यो पिर वाटर माँ चैस साल्ट सोलुषन माँ साल्टी वाटर माँ आए लही नुश की उंचा नग्यरी वेन दस्जीम एक is the egg is kept in a vicar containing concentrated salt solution the egg floats in the tyring जा हैना किना because of thrust due to concentrated water concentrated water अर्ले दीने जुन अप्त्रस्ट चा is high than is more than is more or equal बनी उन्न शक्षा है बराबरी पिन उन्न शक्षा is more or equal than weight of an egg यो गरता पैरे हैं लेखनू परे वाइदा और question मजाओ differentiate between force and pressure force रा pressure को बीच को difference क्यों लेखनू बाने को जा है तो एकदम simple question हो क्यों force बाने को definition लेखने unit लेखने दिम्याक्स आया है force pressure तो पोलो डिपरेंज पोर्स बाने को कियो है इस एन एक्स्टर्नल एजन्शी which changes or tries to change the state of body कुने बाड़ी को state लाई चेहीं force लेके गर्षाथा चेंज गर्षा था बाद चेंज गर्णा खोच्छा आया ज़स्तो रुआ लाई प्रेशर इस दा फोर्स अन यूनिट एरिया यूनिट एरिया मला आया को फोर्स लाय मी बन्चुम प्रेशर कुने बाड़ी सर्फेस को यूनिट एरिया मला आया को फोर्स लाय मी बन्चुम प्रेशर और को और को मैंज हूं अब यूनिट के हो इट्स एसा यूनिट इज नूटन इसा नूटन हो ओ सीजियास यूनिट के हो एड्स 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 एड् हुजे कि हो डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वार है इसे डावे डिफेरेंस लिखना सब्सक्राइब अरो क्वेशन माझा एन अब्जेक्ट वेट्स 20 नूटन इन यहार एन 16 नूटन इन लिक्वेट देन एंसर इन दा फॉल्वाइंग भनेगो सा बन्न को मतला व्यवड़ अब्जेक्ट रही सा यो अब्जेक्ट लाई नाप्दा खेरी सें ए आर मा कदी रही सा 20 नूटन रही सा वेट एसको रही यह अब्जेक्ट लाई कुन इन लिक्वेट मा मानेलिवू पानी मा इसर इनाप्दि ओणे यह कदी उन जारे उसको वेट जमा 16 नूटन उन जारे अबाई यो question दा में लाइसो देगोछा what is the upthrust of the liquid of the object यो liquid में लाएको upthrust कती उन्छा यो u को value कती उन्छा निकालनू बनेगोछा पर यो निकालनू माई दा लायरनूश गीवन के गेशा weight in air weight in air air मा उधाखेडी weight कती शा w1 मनेगो 20 newton weight in liquid लिक्विड में होथा गेरिको weight कती शा w2 मानेको 16 newton जा के निकालनू मानेगोछा फॉस्ट नम्बर मा अफ्थ्रस्ट अफ्थ्रस्ट वानेको की होता u is equal to w1 माइनस w2 हैना air को weight माइनस लिक्विड को वेट करेवेने अफ्थ्रस्ट आऊशा so 20 माइनस what is the weight of displaced liquid right with reason मानेगोचा the displaced liquid को weight को वेट को थी हुँँचा तियो पानी 4 newton ने हुँचा की ना हुँचा की आरके मिडिस प्रिंसिपल ले भाने कोचा the upthrust due to a liquid on a body is equal to the weight of liquid displaced by it तेसाहिले weight of liquid displaced weight of displaced liquid यो पानी 4 newton ने हुँचा because according to Archimedes principle the upthrust due to a liquid is equal to the weight of the body sorry weight of the liquid displaced by it right ला, next question माने जाँ, question number 7, figure shows two b cars, one with pure water and another with salty water, out a and b, name the liquid having more density, why does the egg float on the liquid a वने गोशा, अब ये दुईता figure देगोशा है, ये एक चे ये तोरी रहे कोशा, ये ये पुरे डूबे गोशा, बी वने फिकर में, मांची कुन यो दुटा फिगर मदे कुन फिगर में वाको लिक्वीट कोचे डेंसिटी के चा दा मोर चा दे रही चा बने को चा बने बाची दा लिक्वीट इन फिगर एक फिगर मोर देंसिटी के चा देंसिटी दे रही चा रक्की ना या एक फिट भाई रागो चा बन्दा खेरी प्रस्ट पी दे अफ्तरास्ट बंदा भ्राबा खेर रही चा दे रही चा अधा बराबर घ्सटी रही चा ते बरात यो फ्लोट भाहि रही चा यह और आइ so the egg float on the liquid next question में जाम question no.8 what is the difference between floating of an empty ship and cargo loaded ship बाने को बाने को इवड़ा नाउ रहिछा ship रहिछा empty ship बाने को खाली नाउ रा cargo loaded, cargo अरू देरे सामान अरू से हालेको ship मा यो दूइटाता फ्लोट हुँँचा, दूइटा सिल्फ फ्लोट हुँँचा ओक्याई ना, empty ship खाली नाउ पनी, पानी मा तोयरी नचा तरा अनी अरको cargo loaded ship देरे सामान आरेको नाउ पनी पानी मा तोयरी नचा, तरा यो दूइटा दूइटा, दूइटे तोयरी नचा बने, इन दूइटा मा फ्रक्चे किये चा, बने रामलाई सुवदेगो चा तो इसमा फ्रक किये चा बन्दा केरी, cargo loaded ship ले देरे वाटर की गर्षा, तर डिस्प्लेस गर्षा आए, cargo loaded ship ले सामान भरिये को जो ना उसा तेसले से देरे पानी लाई डिस्प्लेस गर्षा, ते इकूर आमले या लेखने, ओ आए, ला, तर लेखनो दूआ, cargo loaded आए, क्वर्षा, ची के लेखने weight of liquid more weight of the liquid as it have as very heavy weight than empty ship law floatation weight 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 इसले देरे की गशाता लिक्विड इस्पेस गार शा जो से लाँ फ्रोटेशन ले वाने को रहा हूँ आर बोजाओ differentiate between Archimedes principle and law of flotation Archimedes principle रा law of flotation विज़को difference कियो आमले लिखनू वाने को शाँ लेखों कियो difference है मैं याट कोलूम बाना दाईशू एका तीरा Archimedes principle और को तीरा law of flotation विज़को difference लेखों अब आर के मिडिज प्रिंसिपल ले कियो बान जादा क्यों आर के मिडिज प्रिंसिपल को instrument बन्दा गेरी कुनेपनी बडी चेहें लिक्वीट मा पार्शियली और फुली इमर्ज गरियेको चा बने अफ्थ्रास्ट बने को के हुंचा था weight of liquid displaced by the object सागा के हुंचा equal हुंचा प्रिंसिपल को त्यों अब्जेक्ट मा लागने अफ्थ्रास्ट बने को or fully emerged in liquid it experiences an off-thrust इक्वाइल टू दा वेट आफ लिक्विड दिस्प्लेस्ट बाइट तरला प्रोडेशन लेक्वां जबना घरी इट इस्टेर्स दैट कुनेपवानी बाडी जे यह धी लिक्विड माँ फ्लोट उन्जा बने त्यों फ्लोटिंग बडी को वेट रह त्यों फ्लोटिंग बडी ले डिस्प्लेस गरेको लिक्विड को वेट शे बरावरी उन्जा व मैरा लस्परॉटेशन ले biggest तो तो अच्वेंस दैक जाइंग को वेंड बाडी फ्लोट उन्ए लिक्विड सिन लिक्विड थन the weight of floating body is equal to the weight of liquid displaced by it यो पईलो डेप्रेन्स भायो लो निखता निकालना मिल्चा था अफ्थ्रस्ट निकालना मिल्चा ओ शो इस प्रिंसिपल इस यूज्ट टू काल्कुलेट अफ्थ्रस्ट अफ्थ्रस्ट बनुने की होता वेट लस्ट अगे अमले एरी माईना युड़ा माँ अफ्थ्रस्ट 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 निकालना मिल्चा अपारेंट वेट लस्ट अपारेंट वेट लस्ट अफ्थ्रस्ट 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 निकालना मिल्चा अपारेंट वेट लस्ट अपारेंट वेट लस्ट अफ्थ्रस्ट अफ् इस ला इस यूज़ तो चौन्स्ट्रक्ट हाइड्रोमीटर सब्मेरीन सब्मेरी मनने को पन्डू भी पानी मैं जून्डू भी रहीं जानी इसला सब्मेरीन मन्छा आई ना सी परू इटी सी ला तो दी फ्रेंस वाई आई दा निक्स्ट कुशिन में जो बाई वीच टू प्रपर्टीज अफ लिक्विट इस इद यूज़ इन हाइड्रोलिक ब्रेक लिक्विड को कुंकुं देस्टो दुटा प्रपर्टी ऩा तो दुटा प्रपर्टी ले गरदा केरी छे लिक्विड अर्लाई युदसे वह लाय्र हाईड्रुलीक ब्रेक माने यूझड गरें छहा लिक्विड को कीके प्रपर्टी हो the two properties आफ लिक्विड आर पहेलो लिक्विड लाइक गम्परेज करना सके दय है न जुसरी शोलिड कम्परेज हुँँज लिक्विड कम्परेज उद यह न लिक्विड कैन नट बी म्परेज्ट रहे अर्यो Kund5-2 ब्रेक अ के उंज मलना है घरी ब्रेक बन्ड को मतल्ब इसमाँ पास्कल ले यूज हुँन चाए लिक्विट लेकिए कारता तुप्रेशर लाइची सब्वे तीर बराबरी सब्वे डिरेक्शन मा बराबरी परपेंडिकुलर ली के गरता ट्रांस्मिट करते शर ट्रांस्मेट रोकिंगा गाडी कुनेबनी परपेंडिकुलारली इन आल डिरेक्शन सब्बे डिरेक्शन योचे लिक्विट को जुन दुदा प्रपरटी सो यो दुदा प्रपरटी रे गर्दा घरी लिक्विट लाए हाइड्रोलिक ब्रेक माई यूज गरें चाहे और गोचां वाट इस दिफ्रेंच बिट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट् का है रहा है हरो, one density को दिटने को दिविनेशन कीो it is defined as the mass per unit volume mass per unit volume of a substance relative density को रिटने को relative density is the ratio it is the ratio of density of any substance to the density of water at 4 degree cells yes यो दिविनेशन बायो दो सुर में density को SI unit के हो its SI unit is kg per meter cube relative density को unit के हो relative density को unit हो दैना किना किना कि यह रुश्ता density of substance by density of liquid ओगे ना बने बाची माथी को density को पनी unit kg per meter cube तला को पनी kg per meter cube बनची यो kg per meter cube kg per meter cube काटियो so relative density को कुने पनी unit हो दैना इसको कुने बनी यूपनी चाहिना बनना हो सेगा है युनिट एचाहिना इसको यूपनीट लेस क्वाइटेटी यूपनीटी नहीं क्वागोड़ क्वाइटू लहाई से लिए अब नेक्स्ट कॉछेशन माहां जाओ कुछे नमा 2Well में क्या मनेरों hydraulic press is called force multiplier Y hydraulic press लीचे, force like की गरचता multiply गरचा आरे 주ầnound, 치 hydraulic press लाइचे , force multiplier भननेच स्या यो afarला बनना फ्रेस ? 6 अरिया मा लगाको 抉आख को खुलो एरिया मा लागने ठुलो फोर्स मा केंचुका रहा है त्ह वर्य स्लाइर फोर्स 친 यह बनेंचा आइड्रलिक प्रेस लाइढ त्हीं को राळा केंच हो रहा है 1946 आइ फोलत अच्च मदारा अए 1941 पॉर्स केंवे वी मल्टीप्लाइड in a large piston by applying small force or less force low force low force on small piston so it is called force multiplier force multiplier next question in a hydrometer if a hydrometer is immersed in sugar solution and pure water in which it immerse more why what is the difference between immersion of hydrometer in pure water and salty water when there are one the hydrometer the hydrometer is in pure water or sugar solution in which it is very deep बंदर शो देखो चा कुनमा देरे डूप चा पहला यो कुछेन को आमी एंसर लेखो आई शुर में कुनमा देरे डूप चा प्योर वाटर मा देरे डूप चा कीना आमी एर चो दा हाइड्रोमीटर इमर्शेश आई अम्यम एर हाँजा आई अम्यम एर इमर्शेश और इन प्योर वाटर दन इन sugar solution की न की बिकास अफ थ्रॉस्ट गीवन बगा प्योर वाटर इस लेस दन आई गीवन बगाई प्योर वाटर इस लेस दन आई गीवन बगाई sugar solution कीणा बन बन घेरी जुन प्योर वाटर ले अफ्त्रस दीन च प्योर वाटर इमाधी थेल ने फोर्शेश के ऊंचा एक दमें काम होन चा प्योर वाटर को सुगर सुलूशन बन्दा तेसा हिले त्यो माधी ठेलने फोर्ष कामब आयरा उएट ले गर दाखेरी त्यो तला आउचा प्योर वाटर मा ते बरा देरे इमर्स हुँचा देरे डूपचा सुगर सुलूशन बन्दा अब और को कोशन हैरों इमर्सन अब हाइडरोमेटर इन प्योर वाटर रा सॉल्टी वाटर सॉल्टी वाटर रा प्योर वाटर मा शें आये किये डिफ्रेंच हुँचा दा इमर्सन मा त्यो माने कोशा तो सॉल्टी वाटर मा बनी कुरा ते नहीं हो कि हाइडरोमेटर को धेरे बाग चे प्योर वाट तर्मा डूप चा कुरा ते यो आप थ्रस्ट को कुरा या मिले गर्लो भरने उन्चा आए यहाँ पनी सेम यही कुरा लेकनूँज तर्मा यहाँ साल्ट सोलुशन को ठाओं मैं साल्ट सोलुशन है कुरा या ते यो आई दा अर्गो जाओं इस्टेट गिवन डाइग्राम एन एंसर दा फॉल्वाइंग क्वेशन अब आमला यहाँ डाइग्राम देगो रहीछा तो डाइग्राम लामले एरे रहा यहाँ सोधिय का क्वेशन को एंसर आमले बन्नू भरने जा आई दल्ला यहाँ इसप्रिंग बैलेंस रहीछा यहाँ इस्टोन रहीछा यहाँ इसको नाबदा खेरी स्वाटिन वेट्ट आ आऊँछा अब क्वेट्ट आई आऊ आए अमले था चाया ना मानेलीं यह ड़ लॉवान वेट्ट आया और अणि यह पानी माराग्दा खेरी यहाँ क्वेट्ट लोड आगोशा 20 न्यूटन यो पानी मान रागदा खेरीको वेट डबलुटू और यो फाइब न्यूटन एरूसता यह बड़ा पानी से जब यो ढूंगाल आए यो पानी मान हाली हो यो पानी माती बड़ा बगेरा या डूबना आयो यह पानी आयो विकर्मा आयो विकर्मा आउदा खेरीको वेट ना आवेको फाइब न्यूटन आयो यो वाने कोचे की हो वेट आफ डिस्प्लेस लिक्वीड हो डिस्प्लेस वाको लिक्वीड को वेट फाइब न्यूटन यहला मोले माने डबलू थ्री आई अब आमला अप थ्रस्ट कथी हुंचा निकालना नू वाने कोचा वाट इस दा अफ थ्रस्ट गीवन बाई दा लिक्वीड तो कथी हुंचा अफ थ्रस्ट वाने के फाइब न्यूटन हो कि नेके आरकी मिडिस प्रिंशिपल ले बन चंदा अफ थ्रस्ट इस इक्वाल टु दा वेट अफ लिक्वीड डिस्प्लेस बाई टो ते 5 newton बायो on which principle in this in this is this experiment based यो जून experiments यो कुन प्रिंशिपल मा बेसा था यो ता आरकी मिडिस्प्रिंशिपल मा बेसा आरकी मिडिस्प्रिंशिपल ले बन चानिता weight of the space liquid is equal to the of thrust provided by the liquid to that body oh so this experiment is based upon our कि मिडिस्प्रिंशिपल this experiment is based on आरकी मिडिस्प्रिंशिपल ठीक्षा ला आवर नेक्स्ट कोशन मा जाओ कोशन नमर 15 में iceberg made up of water floats in water why जून iceberg उन्जा आयना जून हियो उन्जा त्यो पानी ले बहने को उन्जा ओगया इना तर तोचे के उन्जा ता फ्लोट हुन्चा शोलिड हो और ते बनी त्यो जून ice हुन्जा त्यो जून आइसस्ट इजियो चैनी पानीma फ्लोट गर्च्वात त्वाइरी मिडिंश। इस्तो कीन हुन्च वन्देर आम लाग कोईशन मा शो देखो चाहा है तहार नूस जो डेंसिटी को गाराल ने गड़ता है वो आइसबर को डेंसिटी कीम चाहता कम होंचा पानी को बन्दा है तो यह लेक नूस दा डेंसिटी आफ आइस इज 917 केजी पर मीटर क्यूब आइस आइस देंसिटी आफ वाटर को डेंसिटी को थी ओ थाउजन केजी पर मेटर क्यूब आइस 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 को डेंसिटी क्यूब आइस हो ते यह भायरा दू टू दिस आइस आइस बर्ग ईज आइस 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 को जाती वेट चा ते तिने वेट को लिकाँब रेले डिस्प्लेश गहर से अंग ज थे फ्लोट गहर सानिता तेसे अंग शुर्ण लॉटवार अज देत नहीं आपने वेट को लेक्ट डिस्प्लेश घर यह लोग्व फ्लोट एस डिस्प्लेश अले बनेगो आइसबर्ग फ्लोट्स इन वाटर ते बर आइसबर्ग चेहिं पानी मा फ्लोट कर चाहिए अरो कुछन मा जाओं हाव इस मेडिसीन फिल्ट इनसाइड दा सिरींज मानेगो चाहिए मेडिसीन लाइचेहिए उन्हेपनी सिरींज माई स्वी माई कोसरी बहरींज बनेरे बनेगो आई तो आमिवरी बहनी सकियों यवडाा सिरींज यो जा यो आमिए बेई रीसोट कुछन मा एरो को थियो पर आँ अल्लाइब आँ अब यो सिरींज माज अब यो तपे पिस्टन लाइद्य तिर तान्न उन्छा त्यानी खेट यां एवड़ा प्रेशार जिंद रेट हुनचा सॉक्षन हुनचा, सॉक्षन प्रेशार वनचे यहला है अथावा यह प्रेशार जेखेए हुनचा एगदम लो प्रेशार हुनचा अब जुन यह बाईरा एटमोस्पियार हुनचा आए प्रेसर दू लो प्रेसर फ्लो हुंचा ते बरा मेडिसीन जाए या बड़ा सर्रा बहरीं जा एदा दीरा बहरीं जाए अब यही कुरा आमिले या लेखनू पर ने ओ यह एट्मस्पियर को प्रेसर को चेंज को कारण ले गड़ागे रही हो है okay so here knows to fill the medicine the needle of syringe is inserted in the container of machine शर मेडिसीन container of medicine अनको मतला दवय बर्नक लागी जुन सुई को चूचा हुंचा तो चें मेडिसीन राखने भाड़ामा छिराइन जा सुरू में oh when piston is pulled out जब यो piston लाई बाइर दिर तानी जा इदा बाइर दिर तानी जा तो वैसले की कर साथा योड़ा वैक्यूम जस्तो क्रेट कर सा it creates partial vacuum inside the storage cylinder as a result medicine moves into the store raised cylinder because liquid always flow liquid always flow flows from high pressure to low pressure high pressure to low pressure our next question मैं जाओ a piece of wood flows in water but a stone of the same size sink बाने को तो यवड़े साइच को काट को तुगरा रहा यवड़े साइच को जुन धूंगा हुँचा त्यों चे के हुँचा अरे कार्चे तॉयरींचा अरे तरा धूंगा चे डूपचा अरे की ना वानेगो छा अब जेनराली तपे रेचे देनसीटी वाला यो रिड़ेट करेक्स एंसर बननुँचा की कार्च को डेनसीटी काम हुँचा ते बर तॉयरींचा स्टों को डेनसीटी देर हुँचा ते बर यो डूपचा बननेरा ततोरा हुएख प्रेश keynote को डेनसीटी योख शाप्र माँ छे ते बर देनसीटी को कुडाला बंदा खेरीछ ओपने वेट लाए reference मानेरा हैविऊए एंसर लेकनुझ फरणें उचा तो डेनसीटी को कुडा पनी यहां गरनु परचा देनसीट को पुषाना गरने वाई ना तरह मेatra M采नसे इंदे लिग्वीड को वेक कॉ आधारवा थो अबजेटट कॉ began मा ऑफ थ्रस्ट कелен में ए मेले शेंद Chодina MOOP art टिंच सँ पर चया आन। पालेहे नैसर प्राव다면 the density of what is less than that of stone दुंगा का बन्दा काट को देंसिटी क्वा मुण जा तेई भायरा so the weight of liquid displaced weight of liquid displaced by wood is equal to its own weight तेई भायरा चाहिए तेई काट को जती weight चानी तेतीने weight बराबर को liquid चाहिए तेई काट ले displace गर चाहिए तेई भायरा wood unpiss के हुझा float हुझा तेई उडचे float हुझा as a result wood floats in water but the density of stone is sorry the density of water बन्दा चाहिए काम हुझा बन्दा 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 बन्दाचे बन्दाचे इस्टोन को density धिरे हुझा ते बारा the weight of liquid displaced बाई दे स्टोनीज लेस देन दे वेट ऑफ स्टोन डूंगा को वेट बंदा तो डूंगाले डिस्पेस करेको वेट यू दूंगाले डिस्पेस करेको पानी को वेट से के उंज़ा दा क्वाम उन्जा किना कि दूंगा को देंचिती हाई उन्जान्द तेसाई कारण ले करदा घरी यो दूंगा चें डूपचा आइज रिजाल्ट आफ वेज दे स्टोन सिंक्स इन वाटर लावावर को एरूम क्वेशन वेन बॉकेट फुल अफ वाटर इस पूल्ट अप फ्रम वेल इन विच कंडिशन आइधर इन्साइड और आउटसाइड दा वाटर इस डिफिकल्ट तु लिफ्ट अप एन वाई वानेगो चा बनको मतला एवडा पानी बरियेको उजुन बाल्टी चा तो पानी बरियेको बाल्टी चे तबाईले इनार वडा तांदा खेरी कती खेरा चाई तो बाल्टी लाए तांडा गार उंच तो बाल्टी पानी भित्रा उदा खेरी तांडा गार उंच तो बाल्टी चे पानी बाईर आवा उदा खेरी तांडा गार उंच वन्हेर स्वादेगोचा रा कीन पनी डिजन पनी स्वादेगोचा रा कीन गार हुंचा वन्हेर स्वादेगोचा एं स्वेश्क एंसर लेखाऊं इस दिफिकल्ट तू पुल अप वाटर when the bucket is outside of water because because outside sorry because there is presence of there is presence of air it outer surface of water and we know that the up thrust provided by air the bucket is less than provided by water in the given figure weight of the stone inside water is nine new nine newton and water displaced by the stone is two newton this is the one which means the water is less than two newton and this means twenty newton sorry nine newton when the water is less than two newton and the water is less than two newton अक्चुल वेट कती हुँचा बनेर आमले शवदेगो बनेको मतलग तो इस्टोन ला आमिले ए आर मां मुदा खेरी नापने ओने कती वेड देखा हुचा बनेको फर्स्ट अमर को एंचर हेरों वेट आफ इस्टोन इन एयर बनेको की हुँचा? वेट आफ इस्टोन इन वाटर पलस वेट आफ लिक्विद डिस्प्लेस वेट अफ लिक्विद डिस्प्लेस बाइ स्टोन यो संगा के हुँचा? स्टोन ले डिस्पयोरी को लिक्वीड को वेट tomm那 ही पानी मा इस्टोन को वेट जोर एकр पत्रफ्र हला के बंचुंँम एक्च्वार्य वेंचुम एक्च्वार। वेट अपी स्टोन खासमा योपनी एक्च्वाल था खुधै एकर सोली एक्च्वा ड़ाए रही हुंचु तो तो ड्लनिगलीजेब ? साह। तर ये छाहा। आ संमातर से घ grands गम से खर झाहक से खर एक्स आतरर । नियुटन अपट्डर से खर ङौई नियुटन अपट्डेस तर हमे रीएकुर्टीच से, प्रिस्पपरिमेंट based on यो experiment जेन कुन principle माँ बेशी है ? बनद amendment यू principle जेन po. यो experiment जेए ऐर क relativ principle माँ बेशी है इस experiment is based on based on Archimedes preence अबर नेक्स्ट कोईशन में जो वाइड हो इस्टोन सिंक इन वाटर इभल्ड ढूंगा पैनी में छे वी टोप ये रपनर पानी को बंदा इस्टोन को देन्सिटी देरे हुंचा तेही बारा so the stone cannot displace so the stone cannot displace water equal to its own weight as a result the stone sinks in water our next question मैं जाओ one feels difficult to breathe in the deep well while cleaning it why one goes बन को मतलब गवर इनार मैं व्यूटा मैं जेलाई सास फेर्नाचे गार उंजा कीना वनेगा तर कीना एर्व मैं जेवाइक्षिजन और आवर आवर्ण और उक्सिजन और अक्सिएड बनी हुंजा आव नैट्रोजन बनी हुंजा अब एकदम गवाईराई मां कार्वन डॉक ब्रिजेंस हाईर हुँजा किना बनना हुँजा बने आक्साइड याप आप याप याफ यह वारी हुँजा ते इस भार ऑड़ा उटा घालतो मां ची हुँजा ऑक्सीजन कम जान्च अक्साइड चे देड़े जान्च ते सहीले अभ जो कार्बन अक्साइड लाई सास प्रत और भार रहें जो गया ना ओक्षिण जाई जाज फेर न अखिए तक दम कम उंचा ते पर अबना मेंचे लाई जो ती साज चाई चा उले लीना सवक देना शो शाज तान ना जे गार रहें जा ते कुर आए मिले लिखनू पर सा या लिखनू स carbon dioxide gas is heavier than oxygen so so there is more presence of carbon dioxide gas in a deep well गयर इना मा देरा इसे carbon dioxide को प्रिजेंश उंचा therefore one feels difficult to breathe in deep well while cleaning it due to absence of oxygen absence oxygen से उदाई ना थब एकदम कम होन जा आई ते बार गार होन जा अबर question में जा write two conditions for a substance to float on a liquid कुने पनी substance चाई liquid मा फ्लोट होना को लाईगी केके दुटा condition उनू पर सा बनेरा बने को सा ता केके दुटा condition उनू बर सा ये उटा बनेको चेहीं जुन अप्त्रस्ट चा मुनी बटा लागने फोर्स चा त्यों चेहीं यो इसको वेट बन्दा यो अप्त्रस्टे देरे वाए बने यो तोहरी इंचा फोर्ट उन्चा तोला आओ देना दूब देना फ्लोट उन्चा ओ तेवरा दा टू कंडिशन्स आर पईलो कंडिशन वेन अफ्त्रस्ट गीवन बाइ लिक्विट इस मोर देन देट अफ वेट अफ ए सबस्टेंस यो कारण ले और और को कारण क्यों बन्दा के री जाबा चाहिं कुनेपनी सबस्टेंस ले डिस्प्लेस गरेको लिक्विट को वेट चाहिं तियो सबस्टेंस को वेट संगा इक्वेल हुन्चा तब त्यो बड़ी फ्लोट गर चाहिं क्या रे कुने बनी सब्स्टाइंस को वेट भन्दा कुने बनी सब्स्टाइंस को वेट भनूम ना कुने बनी सब्स्टाइंस को वेट चाहीं तियो सब्स्टाइंस ले डिस्प्लेस गरेको लिक्विट को वेट संगा बराबारी हुँँचा तब तियो फ्लोट हुँँचा आ is equal to the weight of substance यह दुटा कंडिशन माए बड़ा सब्स्टैंस से की कसता फ्लोट कर जा और कमा जाओ what is the relationship between density of a liquid and upthrust बने को जा तो upthrust को formula की हो बने upthrust u is equal to volume into volume of displaced liquid into density into acceleration due to gravity g उन्जा बने बाची upthrust रा density की हो जादा directly proportional उन्जा हो तो बड़े सरी formula लेखने वाला रा अब लेखने सकने उन्जा की हो जादा relationship बन्दा here knows when the density of a liquid increases the upthrust exerted by liquid exerted by it also increases and vice versa vice versa बाइस बने को जाँ density decrease by बने upthrust बने decrease उन्जा it means that इसले बनना खोजे को गुरा की हो बने upthrust is directly proportional to the upthrust is directly proportional to the density of liquid योने कियो बने पियोड रिक्वार्ड रिक्वार्ड रिलेशन सिपो याद इस upthrust is directly proportional to density और कमाजों एन आइरन नेल सिंग्स इन वाटर बट फ्लोट्स इन मर्करी योटा छें फलाम को जुन किला उन्जा फलाम को काटी उन्जा त्यों चें पानी माचे डूप चा तरा मर्करी माचे डूप देहीं न किना वंद्रे बने को चाता इक वन्दा को मुंजा एंद देन सिटी अफ इरन नेल इस मोर थैन वाटर बट लेस्टन मर्करी मर्करी बन्दा को मुंजा तो तो वेट अ पीत दिस्ट है lower the weight of displaced water is less than the weight of iron हेंच आईरान नेल सिंक्सिन वाटर आईरान नेल को वेट जाती चा त्यों आईरान नेल ले डिस्पेस गरने लिक्विड को वेट से के हुँझा था त्यों वेट बन्दा कौम हुँझा आईरान नेल को वेट बन्दा कौम हुझा ते बरत यो दूपसा तरह but the weight of displaced mercury is equal to or greater than is equal or more than the weight of iron nil weight of iron nil ते बरा mercury मां उदागेटी धेरे अफ्थरस्ट लाक्षा ते बरत यो तोईरीं जा it gives more upthrust which helps the iron nail to float on mercury a ship can carry more cargo on salty water than on fresh water fresh water बने को कुने बनी कुरा नमी सेको salt, sugar अरू नमी सेको pure water मां बन्दा salty water मां छे अरू पानि मा चे यवडा शीप ले धेरे सामान अरू बोक्न साक्षा बन्दिरा बने को चा की ना इसको आमिलाई रीजान दीनू परने चा ओ बने बाची यो ए नमर को को कुशन हो अब बी नमर को को कुशन बनी चा अबी स्टोन लाई पानि मा बोक्न सजिलो हूँचा तर आमा बोक्न कहार नूँचा यो दुडा कोशन चा तर एरू पला शीप को कुशन दाशीप सिंक्स मोर इन रीबर वाटर अथावा फ्रेश वाटर इन फ्रेश वाटर because the upthrust given by the river water or the fresh water given by the fresh water is less than that given by sea water salty water salty water salty water fresh water because density of fresh water is less than density of salty water a ship can carry more cargo on salty water without sinking on salty sorry बई सगयो है salty water ला इवड़ा सी प्लेश ने देरे कारगो बोखना सक्षा देरे सामन बोखना सक्षा नट उभी गनना किया मैं salty water यो कारण ले हो अब आरको कोईश हैंच it is easier to lift a abbey stone inside a water than air बाने तबले डूंगा पानी मा बोखना बाया बाने तबला बोखना सजले होंच तर आवां बोखना गार होंच किना कि the earth rust given by water to the stone is less than sorry is more than that in air आवामा बन्दा कियूंच द पानी मा चें यो पानी ले देरे अफ्थ्रस देंच वो तेशी कारण ले करदा खेरी यो अफ्थ्रस देरे बागो कारण ले करदा खेरी आमी लाइ उचालना सजीलो हुंच so it is easier to lift a heavy stone inside water than in air next question मा जाँ write any two importance of atmospheric pressure atmospheric pressure को दूइता importance की हो दा बने कशा और यची जूना आमी ले pain मा इंग बार जाँ त्यो की कारण लेओ त्यो atmospheric pressure को change को कारण लेओ यो आई pressure हुंच बाहरा तिरा fountain pain वित्रा low pressure हुंच ते बार तो बार हिंच यो atmospheric pressure को कारण लेओ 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 त्योड़ा लेकुनूस दूए इंपोर्टेंस of atmospheric pressure आर पहिलो तो फिल दूए इंक इन फाउंटेंड पेन फाउंटेंड पेन मा इंक बारन ते बार साजिलो हुंच अधबा सीरेंच मा medicine बना साजिलोंच ते बार लेकन साखकुनूँँँच तू फिल medicine इन सिरेंच अरक गुरा ते आडमस्परिक प्रेसर को change को कारण लेओ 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 अखेरी हमिले साइकाल को ट्यूबमा चे की भरना सक्षाँ ता आवा भरना सक्षाँ ते भरा और को यो इंपोर्टेंच हो तु फिल एयर इन बाइसाइकल और अधर बेकल्स अरू बेकल मा अरू कुशन माजाँ अशीब कमिंग फ्रम शी इंटरसुन पार रीबर विल इत अल सिंक मोर और लेस इन रीबर वाटर गिव रीजन मने रव भनेगोजा तो कुनेपनी ना उचे नदी बाडर रीबर तीरा आया भने ट्यों डूप्छा की कौंव और वार्टर मामद़ेर बशा तरीवार्तर मक्यों ओंचा यो ने की उचर्णा और प्रिश्पूर्स अी्य ले लेगिशित करने वॉद जो अखेस्ट अश्पूर the ship sink most in fresh water or the river water river water because the off thrust given by the fresh water is less than that given by the sea water because the density of fresh water is less than the density of the salt water a ship coming from the sea enters sorry a ship coming from sea sinks more in river water or what happens to a balloon filled with air when it goes very high altitude from the surface of the earth and why one goes the ptb co surface one the the balloon filled with air the balloon filled with air burst when it reaches very high altitude from surface of earth because this is the balloon the balloon is फ्लू बागो कारण लेकर था किरी फूटे को ते कुरा आप आमेले हैं लेखनू परने उन्चा तो बीकाउज एट भेरी हाय अल्टिट्यूट दा एट्मस्पेरिक प्रेशर इज भेरी लेस लेकर अचाले सिलरी सिलर डट्मस इन भेक लोसी कि ले Servelरान प्रेश सिलर भेरी सिल्टी घ्य region to low pressure region जे कुरा पनी पानी पनी अबा पनी आई प्रिशर पना लो प्रिशर दिरा फ्लो उन्च so in order to get outside of the balloon the the balloon gets burst balloon जे फूर्च आवालाई बायर निटी ना जे मन लाक्षा आई प्रिशर टू लो प्रिशर फ्लो न धाल्चा तीशरी फ्लो उधा खिरी जे अब बेलून ता बंदा हूंचा ता बेलून फूर्ट न बार ते बरते बेलून फूर्चा आई इन अड़र तू गेट आउटसाइड अब बेलून दा बेलून गेट्स बास्ट अरू कोशन मा जाँ अन एक सिंक्स इन फ्रेश वाडर ब्लाट फ्लोर चीन इस्ट्रॉंग सोलूशन अब सॉल्ट बाने कोचा कीना कीना बंदा खिरी फ्रेश वाडर को की हुझा दा डेंसिटी काम हुझा एक बंदा और शॉल्ट बारर को डेंसिटी चे की हुझा दा एक बंदा धेरे हुझा डेंसिटी काम बाय बने अफ्त्रस्ट बने काम लाग चा तो अफ्त्रस्ट काम लाग बने क्यो तला जोर छा, सिंग होंचा है ना तेसको एको वेट होंचा याए को वेट जिए तेसलिये डिस्प्रेश गर एको liquid को वेट वंदा देरे होंचा ते वरत ते सिंग होंचा fresh water मा तर शाल्ट water मा झे अपस़्रस देरे लागने वागड़ा रहान ले करता seven बरतियो फ्लोट उन जा तेल कुरा आवा मिली हां लेखने हो आए लेखों फ्रेश वाटर है ज्स देन्सिटी थेन अब आप एग so the egg cannot displace water equal to its to its own weight due to less of thrust and it sinks on your dupsa but salt solution have more density than that of of egg hence it displaces more or equal weight of liquid as compared to its own weight due to more upthrust and hence it floats of egg have a other question on the ship sinks more when extra load is added to it y आपनो वेट बराबर को लिक्विर की गर्षा डिस्प्लेस गर्षा तो की मैं एक्स्रा लोड अल वीट्टी के वेट्य टने वित्ति काई तो शीप वेट्यम वेट्पिति अग्यों पादा इनक्रीज उन्छा त्येस्ले आपनो वेट भरावर को लिक्विट लाइब के गर्षा डिस्प्येश कर छा बननों को मतलाग क्यों अली कती सिंक होन्च अली कती डूप्षा पूरे डूब देना अली कती डूप्षा किना ता फूर्ट उनाको लागी यह फू floating body displaces liquid equal to its own weight when some extra load is added to the ship its weight increases so the ship sinks more to displace water equal to its own weight in order to float next question in the water an iron nail sinks in water but a ship made of iron fluids why so the iron nails sink in water so the iron layer will not sink in the water so the iron layer will not sink in the water so why is it going to sink in the water now what is the answer to this question the density of iron is greater than that of water then that of water the iron nail sinks because the weight of iron nail is greater than the weight of water displaced by it so the iron nail displace the liquid weight is greater than that of water so the ship made of iron is designed in such a way that the relative density of ship becomes always less than that of water so in the water in less than that of water similar they sale पानी को डेन्सिटी को मा तुलाना गरने वने ते शीप को डेन्सिटी जे क्वाम होन जा ते सहीले करदा खेरी त्योचें डूब दाइना किना की so the ship floats on water because the weight of water displaced the weight of water displaced is equal to the weight of slip weight of ship ship लेडिस्पेस गरेको liquid को वेट से शीप को वेट सांगा बराबरी उन्जा तिस्तु तरिगाले design गरेको उन्जा ते बरा त्योचे डूब देना फ्लोट उन्जा तई रिंजा अरो कुशन मा जाओ a balloon filled with hydrogen gas rises up but the balloon filled with air falls down more than hydrogen gas hydrogen gas बरेको जुन बेलूँण जा त्योचे ही माधी माधी जान जाँ तर्र हाइड्रिजन ग्यास नवरेको Air बरेको जुन को देन्जा त्योचे तला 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 आं ऊँचा इसको की ना हुँचा रिजन दीनू मंद्रा बने व्था यहाम लाए को श्री कई तो बेलून को वेट यून तो अदीवे बाएवाने तो बेलून के ऊण ऊद तही क्या लेक्नेट पैला एलिजन गेपश को कुब आ the density of hydrogen gas is less than that of air so the air exerts more of thrust on a balloon filled with hydrogen gas hence the weight of displaced air is greater than the greater than the weight of balloon so balloon filled with hydrogen gas rises upwards so the air is very low so the balloon is less than the weight of the balloon is less than the weight of the balloon so the weight of the balloon is less than the weight of the balloon is less than the weight of the balloon filled with air is more than the of thrust of air so the balloon filled with air falls down next question question number 23 how much water should a gall weighing 600 100 newton displaced in order to float in water and which one is the salt solution in the diagram y and the y is the second question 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 ये वड़ा केटी चे ले तो केटी को वेड़ चे 600 निूटन चा रहें अबा त्यो केटी चे पानि माँ फ्लोट उना को लागी त्यो केटी ले कथी लिक्विट कथी वाटर चे डिस्प्लेश गरनू पर चा बने रा बने को चा तो काती 600 N वेट भाको लिक्विद चाहिं उल्ले डिस्पेस गरनू पार सा कि ना कि यो आमरो आर्केमेडेज प्रिंसिपल ले बने को गुरा हो आर्केमेडेज प्रिंसिपल अर्केमेडेज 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 प्रिंसिपल अर्केम from law of flotation weight of a body is equal to weight of displaced liquid so in order to float in order to float the girl should displace the water equal to her arm weight that is 600 newton ko weight liquid so in order to float in order to float which one is the salt solution in the diagram yox and y your data figure is yox and y your data figure ma kun chai salt solution ho ho ane go cha absolutely figure y chai ki ho thai yoi salt solution ho yoi salt solution ho kina ho ho vandagiri salt solution ko density density kye ho chai to h fiz media ndra ko banda aeg ko banda boodato ko das прост minan a shakab lista ray split fine LOIDI T rapport density वाण तो यह उन्जों तर देड़र la ट्यों एकू वैट वंदा देर्य आपत ओwriting आपत रेक्ट लाख्थ राक्ष तो सuçãoलने को मतलब दियों एक को वेट को वेट ना, लेक्न मुदा यहीं को यहीं सिलंए derechoɦ界 यह knights is the salt solution because the density of salt solution is more than that of more than that of what liquid sorry egg more than that of egg so the weight of displaced liquid is equal to the weight of egg weight of egg due to higher amount of upthrust upthrust of liquid displacement in the salt solution salt solution in the in the water प्रतिक्रिया दिना नाविर सन्नु होला तपेर लाइक के समस्य आयो यहांके एकुरा भूजनु भाए न अथापन नोट चारू पीडिया भरू चाहिए वने यो नम्मर 9849 and 2595 and 25 withdrawal धने ऑरले ब्यवार टंट लिवर छित अलाई मेसेज गरना शक्र्णु होंच सच आते ऐमाले घ्रली टंट ईलीग्राम मां एकुलने यहां वॉस्तागिर्ण throttle फी अफ्राला होंड़ पॉ Somehow le झाल झाल